ओके गाइस, सो हम लोगों ने यहाँ पे सीख लिया था कि कैसे हम लोग एपीआईज बना सकते हैं और वो कन्वेंशंस क्या हैं NextJS में एपीआई बनाने के लिए। तो अभी तक इतना कंप्लीट हो गया, लेकिन अब मान लो हम एपीआई बना लें, हम यहाँ से रिक्वेस्ट कर लें और डेटा प्रोसेस करके हम रिस्पॉन्स भी भेज लें, और उसके लिए हम लोगों ने यहाँ पे पढ़ लिया था next request and next response. लेकिन यार क्या हो कि अगर हमारे पास डेटाबेस ही ना हो तो हम डेटा कहाँ स्टोर करेंगे? बात बात पता की है कि नहीं है? तो हम क्या करते हैं, हम डेटाबेस को भी कॉन्फ़िगर कर लेते हैं, मतलब डेटाबेस को सेटअप कर लेते हैं जिससे कि हम डेटाबेस में डेटा को डाल पाएँ एंड डेटा को निकाल पाएँ डेटाबेस में, बाकी मैनिपुलेशन कर लें। तो इस वीडियो में हम लोग mongodb setup करते हैं और हम लोग यूज़ करेंगे mongodb cloud, that is actually a atlas. तो चलिए स्टेप बाय स्टेप मैं गाइड करता हूँ कि कैसे हमें क्या करना है, हमें mongodb setup करना है। ओके, सो आपको क्या आ जाना है, आपको यार सिंपली इंटरनेट पे आना है, गूगल ओपन कर लेना है, ठीक है। एंड गूगल पे यहाँ पे सर्च करना आपको mongo mongodb atlas, ठीक है। एंड ये atlas एक्चुअली आपका क्लाउड डेटाबेस है, जहाँ पे ये देखिए मल्टी क्लाउड डेटाबेस सर्विस, जहाँ पे आपको कुछ इंस्टॉल करने की जरूरत नहीं, आप डायरेक्टली इनके सर्वर पे ही डेटाबेस एक्सेस कर पाओ। बहुत बढ़िया चीज़ है, ठीक है। सो हम ओपन कर लेते हैं यार। एंड यहाँ पे आपको सिंपली साइन अप करना है, आप गूगल वगैरह यूज़ कर सकते हो, मैं गूगल यूज़ करूँगा एक्चुअली साइन अप करने के लिए। तो बहुत आराम से करिए, आप परेशान मत होइए एकदम, ठीक है। मतलब इतना जल्दी में चीज़ें नहीं होंगी, थोड़ा सा वेट करोगे तभी चीज़ समझ में आएगी। तो ये देखिए यहाँ पे हमारा ओपन अप हो जाएगा, ठीक है। सो यहाँ पे ओपन हो जाएगा, ये वाली वेबसाइट है इनकी mongodb की। एंड हम क्या करेंगे, हम साइन इन पे क्लिक करेंगे। साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको चूज़ करना है तरीका कि हम कौन से तरीके से साइन अप करेंगे भाई। मतलब तलवार आपको टूल्स दे दिए गए, आपको धनुष भी दे दी गई, आपको ये भी दे दिया गया, वो भी देगा। अब आपको ये करना है चूज़ कि आप कौन सा मतलब टूल वायर टूल यूज़ करोगे लड़ाई लड़ने के लिए। बढ़िया एग्जाम्पल दे दिया ना, ठीक है। सो हमारे पास यहाँ पे देखिए लॉग इन इनटू account, हम गूगल यूज़ कर सकते हैं, गिटहब account यूज़ कर सकते हैं, या फिर हम अपनी ईमेल आईडी यूज़ कर सकते हैं। बट मैं गूगल यूज़ करूँगा सिंपल, ठीक है, क्योंकि हमारा जीमेल ऑलरेडी शायद लॉग इन है यहाँ पे, ठीक है। मैं अपना account चूज़ कर लूँगा, दैट्स इट, आपका atlas लॉग इन हो जाएगा। फिर वहाँ पे कैसे डेटा सेटअप करना है ये भी मैं स्टेप बाय स्टेप गाइड कर देता हूँ आपको, तो आपको कोई भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। सो जब तक लॉगिन हो रहा है तब तक यार क्या कर रहे हो, सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये accept privacy policy and terms and service आएगा, इसको हम चेक करेंगे, सबमिट कर देंगे। तो प्राइवेसी पॉलिसी वैसे भी सबमिट करनी पड़ेगी, एक्सेप्ट करनी पड़ेगी आपको किसी भी सर्विस को यूज़ करते हो, ठीक है। मतलब जो ये कह रहे हैं मानना पड़ेगा भाई, अगर ये गला काटने को बोलेंगे तो आपको कटवाना पड़ेगा, ठीक है। चलो welcome welcome, use use your account to deploy cloud database with mongodb atlas and contact support. तो थोड़ा सा वेट करेंगे हम लोग रीडायरेक्ट होने में लिए, डैशबोर्ड पे रीडायरेक्ट कर देगा यहाँ पे। ये देखिए अभी यहाँ पे हमें क्लस्टर्स वगैरह क्रिएट करने होंगे। सो देखते हैं भाई, ये देखिए कुछ बता रहा है ये, what is what is actually your goal बता रहा है, what is your goal today. So मैं कहूँगा यार build a new application, what type of application you are building. तो मैं कहूँगा मुझे सिंपल बनाना है, मैसेजिंग वैसेजिंग नहीं बनाना है मुझे, कंटेंट और टास्क मैनेजमेंट कर सकते हो, इन्वेंट्री और कैटलॉग कर सकते हो, टास्क मैनेजमेंट कर देते हैं, अपने हिसाब से चूज़ कर लो यार। और मैं यहाँ पे यूज़ करने वाला जावास्क्रिप्ट, फिनिश कर देंगे, ठीक है। तो सबमिटिंग, सबमिटिंग, ठीक है। सो ये इन्फॉर्मेशन जो भी आपसे पूछेगा आप दे दीजिएगा, दैट्स इट. हम लोग डेटाबेस पे आ गए। अब ये कुछ और पूछा है, ये क्रिएट करने के लिए बोल रहा है कि भाई क्लाउड क्रिएट, ये, ये, ये बोल रहा है डिप्लॉय डेटाबेस, तो ये बेसिकली cluster वगैरह क्रिएट करा रहा है, user template below template वगैरह यूज़ करने के लिए बोल रहा है। तो मैं क्या करता हूँ यार, मैं आपको स्टार्टिंग से बताता अगर बताता, बट फिर भी हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, हम लोग यूज़ करेंगे फ्री वाला, ठीक है। आप देखो M zero free for learning and existing mongodb या क्लाउड, तो मैं आपको पढ़ा ही रहा हूँ तो फ्री यूज़ करूँगा, मैं ए डब्ल्यू एस यूज़ करूँगा। एंड यहाँ पे देखें, यहाँ पे मैं यूज़ करूँगा यूरोप मुंबई, मैं यहाँ पे मुंबई यूज़ करूँगा रीजन में, ठीक है, क्योंकि हमारा नियरेस्ट रीजन मुंबई इंडिया में मैं हूँ। और ये बेसिकली cluster का नाम, हाँ पूछ रहा है तो cluster का नाम है cluster zero, cluster zero, that's it, tag optional है। तो ये बेसिकली cluster क्रिएट करने के लिए बोल रहा था, ठीक है। सो हम कहेंगे फ्री cluster क्रिएट हो जाएगा यहाँ से, cluster ज़ीरो, ठीक है। सो आई थिंक ये मुझसे गूगल कैप्चा वगैरह ला रहा था, बट मैंने मेरे से गलती से कैंसिल हो गया। सो वेट करते हैं यार, ओके cluster ज़ीरो। एक बार मैं क्या करता हूँ, रिफ्रेश कर लेता हूँ दोबारा से, ठीक है। हाँ ठीक है, मैंने रिफ्रेश कर लिया, देखते हैं किस पेज पे लेके चलता है। ये नेक्स्ट वाले पेज पे लेके चलता है कि यहाँ पे इस पेज पे लेके चलता है। यहाँ से भी हम लोग ये देखिए, हाँ ठीक है, परफेक्ट, हम फ्री वाला चूज़ करते हैं। एंड then हम अपना नियरेस्ट लोकेशन जो कि हमारी मुंबई चूज़ करेंगे, cluster ज़ीरो है, एंड क्रिएट पे कर देंगे क्लिक। ये हमारा cluster क्रिएट कर देगा। एंड ये कैप्चा वगैरह सॉल्व कराएगा तो कर लो भाई। Select all the squares with motorcycles, तो ये है मोटरसाइकिल, ये है मोटरसाइकिल, चार दिख रहे थे, मैंने वेरीफाई पे क्लिक कर दिया और ये आई थिंक वेरीफाई हो जाएगा। एंड ये क्रिएट करके रिडायरेक्ट करके आपको ले जाएगा, ये देखिए, ठीक है। सो, अब ये सिक्योरिटी क्विक स्टार्ट के लिए ये बता रहा है user name password create करने के लिए बोल रहा है। user नेम ये है, पासवर्ड ये है, ठीक है। अकाउंट मैं कहूँगा चलो भाई क्रिएट कर दो, या फिर अभी छोड़ देते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हम आ जाते हैं डेटाबेस पे एंड अभी हम लोग user नेम क्रिएट कर लेते हैं। यहाँ पे हमारे पास कोई डेटाबेस नहीं है तो इसको ओके कर दो यार। ये देखिए क्रिएट के बटन आ रही है, इस क्रिएट के बटन पे आपको मैं दिखाऊँ तो यार दिखा दूँ इधर से, आई होप विजिबल हो आपको। तो इधर थोड़ा खींचते हैं, बिल्कुल अभी आपको दिख रहा होगा। ये वाली बटन की मैं बात कर रहा हूँ। मैं एक डेटाबेस क्रिएट कर लूँगा। So let me create a database, create, ठीक है, क्रिएट अ न्यू। अच्छा ये cluster ही क्रिएट कर रहा है, तो cluster तो हमने बना लिया भाई, ये cluster ही क्रिएट कर रहा है। हाँ ये cluster ही क्रिएट कर रहा है। हम cluster ज़ीरो पे क्लिक करेंगे, जो हमारा cluster है उस cluster ज़ीरो पे क्लिक करेंगे, देन इसके अंदर जाएंगे तो हमें यहाँ पे यहाँ पे cluster ज़ीरो के अंदर हम लोग आ चुके हैं। अब इसके अंदर हम लोग कलेक्शंस वगैरह बना सकते हैं, ठीक है। तो रियल टाइम, मैट्रिक्स, ओवरव्यू, ये सब चीज़ें ना, कलेक्शंस देख सकते हैं यहाँ पे। थोड़ा सा टाइम लग रहा है, थोड़ा स्लो चल रहा है, पता नहीं मेरा इंटरनेट हो सकता है स्लो हो, बट कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सो अभी हमारे पास कोई कलेक्शन नहीं है, कोई भी कलेक्शन नहीं है हमारे पास, ठीक है। डेटाबेस भी अभी देखो ज़ीरो आया है, ठीक है। सो हमारे यहाँ पे डेटाबेस अब क्रिएट कर लेंगे हम अपने एप्लीकेशन से। पर जब आप डेटाबेस पे आओगे तो आपको क्लस्टर्स दिखेंगे यहाँ पे, आपके पास ऑलरेडी देखे cluster ज़ीरो हम लोगों ने भी क्रिएट किया था स्टार्टिंग में। अदरवाइज आप नया cluster भी बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अब इंपॉर्टेंट स्टेप्स क्या आएगा इसकी, हमें दो दो चीज़ें यहाँ पे करनी होंगी। सबसे पहले चीज़ हमें आना है नेटवर्क एक्सेस में और हमें यहाँ पे एक आईपी एड्रेस ऐड करना है। तो ऐड आईपी पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे हम ऐड कर देंगे एक आईपी। ये देखिए एंटर आईपी बता रहा है। सो, मैं कहूँगा अलाउ एक्सेस फ्रॉम एनीवेयर, इस पर क्लिक कर दीजिए तो ये वाला आईपी ऐड हो जाएगा। मुझे आ, कहीं से भी इसको एक्सेस करना है तो अलाउ एक्सेस फ्रॉम एनीवेयर कर दिए, ये वाला IP zero point zero point zero point slash zero, ठीक है, ये वाला आईपी ऐड कर देंगे, दैट्स इट, कंफर्म कर देंगे, जिससे कि हम अपना account कहीं से भी एक्सेस कर सकें। करंट इस वाले सिस्टम का भी मैं आईपी ऐड कर सकता था गाइस, बट दिक्कत यही हो जाती कि हो सकता है कि आईपी चेंज हो जाए, बार बार रीबूट करेंगे राउटर तो आईपी चेंज हो जाएगी। तो इसलिए मैंने zero point zero point zero point slash zero add किया। इसका मतलब होता है एनीवेयर, कोई भी आईपी होगी तो ये अलाउ हो जाएगा, ठीक है, ये हो गया। अब हम एक user क्रिएट करेंगे, तो user क्रिएट करने के लिए हम आएंगे डेटा एक्स डेटाबेस एक्सेस में, यहाँ पे add a new database user और यहाँ पे user दे देंगे, हम दे देंगे यहाँ पे दे देते हैं सब स्ट्रिंग एंड पासवर्ड भी मैं दे दूंगा, ठीक है, पासवर्ड भी दे दूंगा, वही है सब स्ट्रिंग। आप ये पासवर्ड ट्राई मत करिएगा, मैं हटा दूंगा रिकॉर्ड करने के बाद, ठीक है। बाकी आप क्या कर सकते हो, बिल्ट इन रोल में यहाँ पे पास कर सकते हो atlas admin read and write to any database. मैं read and write to any database पे क्लिक कर दूंगा एंड दैट्स इट. बाकी यहाँ पे मैं कुछ चेक नहीं कर रहा हूँ, अपने हिसाब से बाद में चेक कर लूँगा, ठीक है। सो बस हमें याद क्या रखना है, user name and password. User name जो हमारा है वही पासवर्ड है and that's it. Read and write to any database मतलब ये जो बंदा है वो किसी भी डेटाबेस में रीड एंड राइट कर सकता है, ठीक है, दैट्स इट. अब हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, बहुत आसानी से, बहुत आसानी से अब हम यहाँ पे कलेक्शंस, इस cluster ज़ीरो के अंदर हम लोग डेटाबेस बना सकते हैं, डेटाबेस के अंदर कलेक्शंस बना सकते हैं एंड काम कर सकते हैं, ठीक है। अब करना कैसे है यार, कनेक्ट करने के लिए हम लोग डेटाबेस के अंदर आएंगे एंड हमें यहाँ पे एक यू स्ट्रिंग चाहिए होगी। चलो भाई हम यहाँ पे आएंगे एंड यहाँ पे कनेक्ट करने के लिए हम ये वाली कनेक्ट बटन पे क्लिक करेंगे। जैसे आप कनेक्ट बटन पे क्लिक करोगे तो आप देखोगे यहाँ पे कई सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, एक ड्राइवर दिख रहा है, एक कंपास दिख रहा है, एक शेल दिख रहा है, एक mongodb for VS Code दिख रहा है एंड atlas SQL दिख रहा है। तो मैं कंपास पे क्लिक करूंगा एंड जैसे आप कंपास पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एक स्ट्रिंग दिखेगी। इस स्ट्रिंग को आप कॉपी कर लीजिए। इस स्ट्रिंग को यूज़ करके हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे mongodb पे। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे एंड हम लोग क्या करेंगे यार, हम अपने रूट फोल्डर में राइट क्लिक करेंगे, एक फाइल बना लेंगे dot E N V file. इसी के अंदर हम यहाँ पे mongo D B U R I, ठीक है, यहाँ पे इक्वल टू में पेस्ट कर देंगे। इसको हम लोग एक्चुअली यूज़ करेंगे mongo D B U R I, इसको यूज़ करेंगे। जब इसको यूज़ करेंगे तो ये वैल्यू यूज़ होगी। अब हमें यहाँ पे रिप्लेस करना है, ध्यान से ये देखना है कि हमें इस, ये user नेम है और ये पासवर्ड है, तो पासवर्ड को हटा करके अपना user नेम डालना है, हाँ सॉरी पासवर्ड को हटा के अपना एक्चुअल पासवर्ड डालना है। user नेम तो ऑलरेडी पड़ा है, तो हम यहाँ लिख देंगे सब स्ट्रिंग, दैट्स इट, बस और कुछ भी नहीं करना आपको, बस दैट्स इट, काम हो गया आपका। अब आपको यहाँ से कुछ भी नहीं करना, यहाँ पे सिर्फ जो डेटा आएगा उसको देखना है आग गड़ा करके, बस। डेटा आएगा कहाँ से? डेटा आएगा हमारे इस एप्लीकेशन से, यहाँ से सारा डेटा आएगा, ठीक है। सो अब डेटा कैसे यूज़ करना है वो सब चीज़ हम लोग बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले हम कब जब एपीआई कॉल करेंगे तो हमें कनेक्शन बनाना होगा, और कनेक्शन बनाने के लिए हमें कुछ ना कुछ कोड लिखना होगा। तो या तो कोड हम हर बार लिखें जितनी बार कनेक्शन क्रिएट, जितनी बार एपीआई कॉल हो, या तो हम एक जगह पे कनेक्शन क्रिएट कर लें और उस फंक्शन को बार बार यूज़ कर लें, ठीक है। सो चलते हैं और हम लोग क्या करते हैं, कनेक्शन क्रिएट करने का कोड लिखते हैं पहले, ओके।